गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, मैं सोनम आप लोगों के लिए पावर ग्रिड में बहुत अच्छी वैकेंसी आई है, जो डिप्लोमा के जितने भी स्टूडेंट हैं, ठीक है। अगर आपने इलेक्ट्रिकल, सिविल या इलेक्ट्रॉनिक्स में से किसी से भी में डिप्लोमा किया है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। Power grid corporation of India limited, ठीक है, पावर ग्रिड पीएसयू है, इसके आप इसमें जो वैकेंसी आई है वो आपके रीजन वाइज है। North region N R one, northern region second, ठीक है। जैसे आपका नॉर्थ रीजन आप वन से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपके दिल्ली, राजस्थान, यूपी, ठीक है, और कुछ पार्ट है हरियाणा का, कुछ उत्तराखंड में, यहाँ पे आपको जॉब मिलेगी, ठीक है। दूसरा रीजन है, अगर नॉर्थ रीजन सेकंड से कर रहे हैं तो आपको इसमें हिमाचल प्रदेश, पंजाब और कुछ पार्ट हरियाणा का, ठीक है, यूटी ऑफ जम्मू कश्मीर, लद्दाख, तो चंडीगढ़, ये आप देख लीजिए आपको किसमें सूटेबल पड़ रहा है। आप जिसमें भी फॉर्म फिल करना चाहें, जहाँ आप जॉब करना चाहते हैं उस रीजन में आप फिल कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है केवल आपको एक ही रीजन में फॉर्म फॉर्म फिल करना है। अगर एक से ज़्यादा रीजन में आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम एक ही दिन होगा, एक ही शिफ्ट में होगा, ठीक है। अब आप देख लीजिए इसमें name of post diploma trainee आपकी पोस्ट होगी और इसकी अपर एज लिमिट ट्वेंटी सेवन है। अगर आप O B C, S C, S T हैं तो कैटेगरी वाइज छूट होगी, वो मैं आगे बता दूंगी। और इसमें अगर आपने इलेक्ट्रिकल से या इलेक्ट्रॉनिक्स से या सिविल में से किसी से भी डिप्लोमा किया तो आप भर सकते हो उसमें। उसके अलावा इलेक्ट्रिकल में electrical power, electrical and electronics, power system engineering, power engineering, electrical और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन या फिर electronics and tele communication, electronics and electrical communication, electro and tele communication engineering में से किसी से भी किया है तो आप भर सकते हो। उसके अलावा सिविल इंजीनियरिंग से आपने किया है तो आप भर सकते हो। आपके percentage of marks, minimum marks आपके सेवेंटी परसेंट होने चाहिए। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप अगर बी ई बी टेक हैं, एम ई एम टेक हैं, कुछ भी हैं, तो आप इस फॉर्म को किसी भी कंडीशन में नहीं भर सकते, ठीक है। आपने चाहे डिप्लोमा किया है या नहीं किया, लेकिन आपने अगर B E B tech M tech किया है तो आप एलिजिबल नहीं हैं इस फॉर्म के लिए। तो अब आप देख लीजिए यहाँ पे वैकेंसी है। अगर आप नॉर्थ रीजन वन में भर रहे हैं तो इसमें इलेक्ट्रिकल की फोर्टी फाइव है, सिविल की फाइव है, इलेक्ट्रॉनिक्स की तीन है, ठीक। अगर आप नॉर्थ रीजन सेकंड में भर रहे हो तो आप इसमें देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक्स की दो हैं, इलेक्ट्रिकल की सात हैं। तो आप ये वैकेंसी वाइज भर सकते हो अपना जो रीजन आपको सूटेबल हो उसमें आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद मैं देखते हैं ये आपके जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देती हूँ, बाकी आप देख सकते हो। एज रिलैक्सेशन की जो बात थी हमने बताया आपको मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ईयर। उसके बाद अगर आप ओबीसी हैं, नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो आपको तीन साल की छूट मिलेगी, एस सी एस टी हैं तो पाँच साल की, और पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो दस साल की, और कैटेगरी रिलेशन, ठीक है। जम्मू कश्मीर के हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जैसे भी डायरेक्टिव होंगे उसके अकॉर्डिंग आपको छूट मिलेगी।
और बाकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको देख लेते हैं। एस सी एस टी है और पर्सन विद डिसेबिलिटी और एक्स सर्विस मैन है तो आपको सिर्फ फ़ीस नहीं ली जाएगी, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपका फॉर्म होगा। बाकी सबसे फ़ीस लगेगी, तीन सौ रुपये से इसकी फ़ीस है। और पेपर सिलेक्शन प्रोसेस आप देख लीजिए, सिलेक्शन प्रोसेस में आपके दो टेस्ट होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, ठीक है। वन ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड में फिफ्टी क्वेश्चन होंगे। जो part first one twenty question होंगे वो आपके रिस्पेक्टिव टेक्निकल नॉलेज होगी। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं तो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन होंगे, इलेक्ट्रिकल के हैं तो इलेक्ट्रिकल के, सिविल के हैं तो सिविल के। बाकी जो फिफ्टी क्वेश्चन होंगे ये आपका एक तरह से आप कह सकते हो रीजनिंग टाइप की, ठीक है, जिसमें वर्बल नॉन वर्बल दोनों होंगी, बकै वर्बल कॉम्प्रिहेंशन और कुछ एफ टी का पार्ट पूछा जाएगा, ठीक है। डेटा सफिशिएंसी से क्वेश्चन होंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी से। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और अगर नेगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ होगी, ठीक। अगर आपका एक क्वेश्चन गलत होता है तो point zero two point zero point two five marks आपके कम हो जाएंगे, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है। उसके आप अलावा वैकेंसी रिजर्वेशन इसमें देख ली, क्वालिफाइंग क्राइटेरिया आपको दोनों पेपर में अलग अलग, ठीक है, अगर आप जनरल या ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हैं तो आपको दोनों पेपर में पार्ट फर्स्ट और सेकंड दोनों में अलग अलग आपको थर्टी परसेंट लाने पड़ेंगे, ठीक है। नहीं, part first and part second में मिनिमम फोर्टी परसेंट और टोटल जो दोनों का मिला के फोर्टी परसेंट मार्क्स होगा तो, और पार्ट वन में थर्टी परसेंट होने चाहिए मिनिमम, पार्ट सेकंड में थर्टी परसेंट और टोटल में चालीस परसेंट से ऊपर होने चाहिए। और बाकी जो जनरल के और ई डब्ल्यू एस के अलावा हैं उनको फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट चाहिए दोनों पेपर में, पार्ट फर्स्ट में भी ट्वेंटी फाइव, पार्ट सेकंड में, और ओवरऑल थर्टी परसेंट होने चाहिए। तो ये आपका क्वालिफाइंग है, तो और उसके बाद फिर मेरिट बनेगी आपकी, अगर आप मेरिट में आते हो तो आपको कॉल किया जाएगा। उसके अलावा आपका है पेमेंट तीन सौ रुपये होंगे, फिर जो फॉर्म भरने के होंगे वो नॉन रिफंडेबल होंगे, वो आपके रिफंड नहीं होंगे। बाकी आपको ये प्रोसीजर दी गई है, आपको कैसे करना है। आप आप पावर ग्रिड की W W dot power grid dot in site खोलेंगे, उसके बाद कैरियर सेक्शन पे जाएंगे, job opportunity, opening and then recruitment of diploma training, electrical civil electronics for regions and corporation centre, ठीक, इस तरह से आप वो फिल करेंगे जाएंगे। और ये आपको प्रोसीजर दिया है, आपको किस तरह से फॉर्म फिल करना है, जेपीजी फॉर्मेट में पचास के भी, ये सब आप लोग अपना देख लीजिए, ठीक है। इसमें कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, इंपॉर्टेंट चीज़ जो होंगी वो मैं आपको बता दूंगी। बाकी आपका टेस्ट सेंटर, अगर आप नॉर्थ रीजन वन में भर रहे हैं तो आपको दिल्ली, जयपुर या देहरादून में से कोई सेंटर मिलेगा। नॉर्थ रीजन सेकंड भर रहे हैं तो जम्मू, श्रीनगर और चंडीगढ़ में से मिलेगा। बाकी आप देख सकते हैं इंडियन नेशनल अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्टिंग में तो कोई जॉब का नेचर प्रोविजनल होगा, फिर बाद में धीरे धीरे हो जाएगा। B B take M take वाले एलिजिबल नहीं है।
ठीक है, और कोई ख़ास चीज़ नहीं है। तो अब आपके इम्पोर्टेंट है, आ जाती है आपकी डेट। तो आपकी जो 9 दिसंबर से आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो आपकी है इकतीस दिसंबर। इकतीस दिसंबर तक आपको भरना है और एडमिट कार्ड और रिटन टेस्ट की जो डेट होगी वो आपको बाद में इन्फॉर्म कर दी जाएगी वेबसाइट पे। ठीक है, तो ये आपका ओवरऑल हो गया। आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर भरें और एग्ज़ाम की तैयारी करें। बाकी आपसे मुलाकात होती है किसी और वीडियो में। Thank you.